वोट्स गुट्यू गाइस दिस आप लगवानी वेलकम बैक तो माई चैनल तो गाइस यह जो वीडियो है इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे वीडियो के ब्रांच वर्सिस कट आफ के ऊपर किस रैंक पर कौन सी अपने को ब्रांच मिल सकती है कट आफ देखें गया एक ए एक जो ब से शाल आती है कि करते रहो तो गाइस वीडियों दोनों को बेश्टिश पर लिए यार दोनों के बेसे से पे एक तो इस साल का भी बच्चे क। निकाला गया है पने जो बहुत ज्यादा माइनर अपने जो बोलते हैं जैसे 95-97 परिसेंट पर बहुत जादा चेज परसेंट जेएमेंज में 86 परसेंट तो यार करीबन 6,000 के आसपस रंक आई है बोर्ज में 92 परसेंट जेएमेंज में 96 परसेंट तो यार करीबन 12,000 के आसपस रंक आई है बोर्ज में 95 परसेंट जेएमेंज में 94 परसेंट तो यार करीबन 12,000 के आसपस रंक आई है बोर्ज मे 12000 के असपास रेकाईये बोली में 95 पर्सेंट और जे में 97 पर सेंटेंट जád था करीबन 7000 के आसपास रहें तो यार हमको यहां पर ये देखने को मिल रहा है вним बोल में यहां धीश म anymore 94 95% के आसपास है तो यहां जान करीबन 12-134 1000 के आसपर सरेंग हमारी बन रही है मतलब 95% वोट्स पे और जे मिन्स के 94-95 परसेंटाइल पे उसमें भी अच्छे परसेंटाइल तो करीबन 12-13,000 के आसपर सरेंग देखने को मिल रही है अब यहां पर देखने वाली बात यह है कि यहां जो स्टार्टिंग के 4-5,000 बच्चे रह बत नहीं है ठीक है क्योंकि यार अगर स्टार्टिंग के 3-4,000 बच्चे जो अच्छे परसेंटाइल लेक्या है ठीक है अच्छी रैंक लेक्या है तो यार कही न कहीं वो जरूरी नहीं है कि वी आईटी वेल लॉर्म एड्मिशन ले ठीक है वो लोग यार जै मिन्स दुब क्योंकि यहां पे नंबर अफ अफ एपलिकेशन इस बार ज्यादा एंग्याइट के पास ठीक है और यार काफी ज्यादा बच्चों ने अप्लाइक है तो कहीं न कहीं यार विए टी वेल और एक प्राइवेट उनिवसिटी है तो कहीं न कहीं उनने सीट भी बढ़ाई होग केटेगरी वन की जो फीस होती है ठीक है वो यार 2 लाग के आसपास होती है 1,90,000 के आसपास करीब केटेगरी 2 की बात करूँ तो यार वो 3 लाग तक जाती है केटेगरी 3 की बात करूँ तो यार वो 4 लाग तक जाती है category 5 की बात करूँ तक करीबन तक यार करीबन वो 5.000.000 रुपई तक जाती है उसकी साल की फीस यार category 1, 2, 3, 4 एक प्रकार से समझो की जितनी अपन category देखेंगे उसमें अलग-अलग फीस है category 2 में जादा है category 3 में और जादा है category 4 में और जाद है अब यहां प्यार जो category 1 computer science के cut off है वो यार 5000 से 6000 तक है ठीक है अगर हमारी counselling 1 की बात करूं तो हमें 4-5000 तक देखने को मिल सकती है ठीक है अगर मैं इसकी category 2 computer science की बात करूं तो हमें 12-15000 तक देखने को मिल सकती है अब आपकी rank यार 6000 के अंडर आती है तो यार आपक आपको category 2 मतलब 3 लाग वाली fee structure में आपको definitely admission मिल जाएगा next मैं IT की बात करूं तो है 8000 से 9000 तक इसकी cut off है category 1 की ठीक है अगर मैं category 2 की बात करूं तो है again इसमें आपको 16000 के आसपास rank चाहिए तभी जाके आपको category 2 में admission मिल सकता है ठीक है IT की बात कर रहा हूं category 3 में आर वैस इसे जैसे category बढ़ेगी यार वैसे वैसे आपकी rank भी बढ़ेगी और वैसे वैसे आपकी piece भी बढ़ेगी समझ रहो next बात करूंगे इसी की तो है 9-10,000 के आसपास इसका cut off जाता है ठीक है category 1 का अगर मैं category 2 की बात करूं तो है 20,000 के आसपास आपको EC देखने को मिल जाती है next इसकी category 2 में 50,000 तक इसकी जाती है ठीक है अब यार काफी बच्चों का doubt है रहेगा कि भाईया मैं इसका fill-up कैसे करूंगा इसकी counseling में सबसे simple process यह है ठीक है आपको CS से start करना है CS की जितनी भी specialization है सारी आपको fill करनी है then आपको IT fill करनी है and then आपको EC then mechanical then आपको EEE then इसकी civil then chemical accordingly आप अपने हिसाब से fill कर सकते है इसकी priorities ठीक है यार देखो simple बात है कि जो starting के बच्चे है ठीक है उनकी जेए में में काफी अच्छी percentile है तो यहार वो कही ने कहीं यार वो admission नहीं लेंगे वी IT में तो यहार यहार अपने को डरना नहीं है ठीक है अगर क्योंकि यार उनक लोग नेक्स वीडियो में तो यहार यहां पर देखने वाली बात है कि अगर आपके 10,000 रेंक है 12,000 रेंक है तो यहार आपको category 2 के आसपास आपको CAC मिल सकती है ठीक है अगर आपकी 15,000, 16,000 रेंक है अगर आपको computer science ही चाहिए तो category 3 के आसपास आपको CAC मिल सकती है ठीक है counseling में और यार उसके साब सब apply कर सकते हैं ठीक है next यार मैं यह बोलना चाहूँ है अगर यार आप अपनी seat से satisfied हो तो यार आप definitely अपनी seat को lock करा लें ठीक है क्योंकि यार आगे पता नहीं है क्या होने वाला है ठीक है अगर आपको लगता है कि यार शायद मैं JMAs में अतना अ ठीक है ठीक है तो आप counseling में जाओ यार ऐसा नहीं कि आपको थोड़ी और अच्छी मिल सकती है जैसे mechanical की बात करो तो category 2 में आपको मिल जाएगी 40,000-30,000 के आसपास तो यार ऐसे जाना counseling में ठीक है जरूरी है तो गाई जेदा आज का वीडियो थापर की वीडियो आने वाली कि आए वह भी देखना और जेएमेन पोस्पोन के ओपर भी एक और वीडियो लेके आने वाला हूं तो यार वह भी देखना ठीक है मिलते है नेक्स वीडियो में बागी comments में पूछलो सारी बाते वहीं पर answer कर दूँगा तो यार मिलते है नेक्स वीडियो में